हे दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, railway RPF constable group A, group B और ग्रुप एफ का ऑफिशियल नॉर्मलाइजेशन कटअप की जानकारी दे दी गई है। और दोस्तों, इस वीडियो के द्वारा आप लोग को बताएंगे कि बच्चे का रो मार्क्स यानी कितने रियल मार्क्स से बच्चे का सिलेक्शन लिया गया है, इसके बारे में पूरी जानकारी आप लोग को दी जाएगी। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। यानी दोस्तों, बात कर लेते हैं नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स बढ़ाया जा सकता है। यानी दोस्तों, जनरली बच्चे का पाँच से लेकर पच्चीस मार्क्स तक बढ़ाए जा सकते हैं। अगर Railway Group D के फार्मूला का यूज किया जाए तो आप लोग देखे होंगे उसमें लगभग तीस प्लस मार्क्स भी बढ़ाए गए हैं। लेकिन दोस्तों, जनरली जो बच्चे का मार्क्स बढ़ता है वह बीस पच्चीस मार्क्स तक बढ़ सकता है और उसी के आधार पर Railway rpf constable में जो रिजल्ट जारी किया जा रहा है उसी के आधार पर बच्चे का सिलेक्शन लिया जा रहा है। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं काफ़ी बच्चे का जब railway RPF constable group A, B और एफ का रिजल्ट जारी किया गया था तो काफ़ी बच्चे ने यह कमेंट किया था सभी जगह कि इतने मार्क्स से मेरा सिलेक्शन हो गया है और इसी के आधार पे औसत बच्चे का जितना सिलेक्शन हुआ है उसी के आधार पे आप लोग को जानकारी दी जा रही है। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं railway RPF constable group A का ऑफिशियल कटअप यानी नॉर्मलाइजेशन कटअप की जानकारी दी गई थी। उसके बाद इसमें जो बच्चे का सिलेक्शन हुआ है, अगर आप लोग फीमेल हैं तो आप लोग का रियल मार्क्स अगर छत्तीस से इकतालीस आया है तो आप लोग का इसमें सिलेक्शन हो गया है। यानी दोस्तों, अगर आप लोग छत्तीस से इकतालीस मार्क्स लाए हैं और आप लोगों का नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स बढ़ा है तो आप लोगों का सिलेक्शन हो गया है। वहीं एससी की बात करें तो इकतीस से छत्तीस जनरली और एसटी की बात करें तो अट्ठाईस से तीस और जनरल की बात करें तो सैंतीस सैंतीस से बयालीस cut off group A female category का स्टूडेंट का सिलेक्शन हो गया है। और काफ़ी बच्चे ऐसे भी हैं जिनका नॉर्मलाइजेशन का कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ है। यानी इन अगर फीमेल हैं, अगर उनका छियालीस मार्क्स आया है और उनके एग्ज़ाम में नॉर्मलाइजेशन नहीं हुआ है तो उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, ऐसे भी काफ़ी जानकारी मिली है। वहीं मेल की बात करें तो मेल का कटअप जनरली रियल जो कटअप गया है वह तिरासी से अट्ठासी के बीच में रहा है और एससी की बात करें तो छियासठ से इकहत्तर और एसटी की बात करें तो पैंसठ से सत्तर, जनरल की बात करें तो उनहत्तर से चौहत्तर और एक्स सर्विसमैन की बात करें छब्बीस से इकतीस। यानी दोस्तों, इससे कम भी मार्क्स वाले का सिलेक्शन हो गया है और इससे अधिक वाले बच्चे का भी सिलेक्शन नहीं हो पाया है। इसका मतलब यह है कि नॉर्मलाइजेशन में काफ़ी मार्क्स बढ़ाए गए हैं और किसी बच्चे का मार्क्स नहीं भी बढ़ाए गए हैं। लेकिन जनरली जो देखा गया वह इतने के बच्चे के करीब जो मार्क्स आया है उनका सिलेक्शन हो गया है। और ठीक इसी प्रकार आप लोग देख सकते हैं railway RPF constable group B का, यानी दोस्तों कितनी वैकेंसी है इसके बारे में भी आप लोगों को बताया गया है। यानी ग्रुप बी में फीमेल का चार सौ चालीस वैकेंसी दी गई थी, वहीं मेल की बात करें तो मेल में सात सौ बारह वैकेंसी दी गई थी। वहीं ग्रुप ए की बात करें तो फीमेल में नौ सौ वैकेंसी दी गई थी। वही मेल की बात करें तो 804 वैकेंसी दी गई थी। और आगे जो railway RPF constable group C और Group D में है उसमें काफ़ी अधिक वैकेंसी है, तो इसी तरह से आप लोगों का कटअप भी जा सकती है। वहीं ग्रुप बी की बात करें फीमेल का, उनका रियल मार्क्स उनतीस से लेकर चौवालीस आया है तो उनका सिलेक्शन जनरली हो गया है। और एससी की बात करें तो अड़तीस से तैंतालीस और एसटी की बात करें तैंतीस से अड़तीस और जनरल की बात करें तो सैंतालीस से बावन कटअप गया है। और दोस्तों काफ़ी बच्चे ऐसे भी हैं जिनका इससे कम भी आया है तो उनका सिलेक्शन हुआ है और इससे अधिक भी आया है तो उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है। यानी दोस्तों पूरा प्रोसेस नॉर्मेशन पे डिपेंड किया है। वही मेल की बात करें तो मेल का अठहत्तर से तिरासी, उसके बाद एससी का तिहत्तर से अठहत्तर, एसटी का छियासठ से बासठ और जनरल का सतहत्तर से बिरासी। वहीं एक्स सर्विसमैन की बात करें तो छब्बीस से इकतीस कटअप गया है railway RPF constable group B का। वहीं बात कर ले ग्रुप एफ में male candidate only form fill up किए हैं और इसमें मेल के लिए ही वैकेंसी दी गई थी और इसमें छः सौ छियासठ वैकेंसी दी गई थी। वहीं रियल कटअप की बात करें तो चौहत्तर से उनासी ओबीसी का कटअप गया है और एससी की बात करें तो साठ से पैंसठ, एसटी की बात करें तो अंठावन से तिरसठ, वहीं जनरल की बात करें तो छिहत्तर से इक्यासी, वहीं एक्स सर्विसमैन की बात करें तो छब्बीस से इकतीस कटअप गया है। यानी Railway rpf constable का रियल कटअप जो औसत बच्चे का गया है इतना ही गया है और इससे कम भी बच्चे का सिलेक्शन हो गया है अगर उनके मार्क्स में अधिक मार्क्स बढ़ाए गए हैं। या हम अंतर जो लिए हैं पाँच से लेकर दस तक अंतर लिए हैं, यानी अगर बच्चे का पाँच से लेकर दस मार्क्स प्लस कर दिए गए हैं तो इनका सिलेक्शन हो गया है। और अगर आप लोगों का इससे कम भी है तो बीस पंद्रह अगर आप लोगों का मार्क्स बढ़ाया गया तो आप लोगों का सिलेक्शन लिया गया है। अगर आप लोगों के एग्जाम में जो नॉमिनेशन नहीं हुआ है या एक दो मार्क्स मात्र आप लोगों का बढ़ा है और अगर आप लोगों का चौरासी पॉइंट जीरो आया है तो आप लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ है, इसका मतलब आप लोगों के एग्जाम में जो नॉमिनेशन हुआ है उसमें आप लोगों का मार्क्स नहीं बढ़ाया गया है। ऐसे भी बच्चे काफ़ी देखने को मिले हैं। तो दोस्तों यह थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। और अगर आप लोग railway RPF constable group C और Group D का रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं तो आप लोगों का रिजल्ट बहुत ही जल्द जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद आप लोगों का ऑफिशियल कटअप की जानकारी भी दे दी जाएगी। तो दोस्तों आप लोगों का जो कटअप है नॉर्मलाइजेशन इसी प्रकार से रहेगा। अगर आप लोगों का कम मार्क्स भी आ रही है तो आप लोगों के एग्जाम में अगर पाँच दस पंद्रह मार्क्स में नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा तो आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। और दोस्तों एक कारण यह भी है कि ये इस एग्जाम में इतनी हार्ड फिजिकल एग्जाम है तो इतना हार्ड है कि बच्चे का सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, जिसको लेकर Railway rpf constable में सभी ग्रुप का चाहे एसआई हो या कांस्टेबल हो सेकेंड लिस्ट भी जारी किया जा रहा है। ऐसे में अगर आप लोग का मार्क्स अगर अच्छी है और आप लोग का सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है तो फिर सेकेंड राउंड में जो रिजल्ट जारी किया जाएगा तो उसमें आप लोग का सिलेक्शन हो सकता है। दोस्तों thank you watching for video.